हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे लोकोमोटिव कैब में लगा हुआ ये जो सारा Push Button आप लोग स्क्रीन में देख रहे हो, वो सारा Push Button हमारा किस लिए यूज़ होता है। तो पहले देखिए जो Push Button है वो है BPP. तो ये BPP दबाने से हमारा नॉच बढ़ेगा। जब हमारा मास्टर कंट्रोलर ख़राब हो जाता है तब तब हम लोग ईईसी ऑपरेशन करते हैं, इमरजेंसी इलेक्ट्रिकल कंट्रोल। तब ये इमरजेंसी इलेक्ट्रिकल कंट्रोल में नॉच बढ़ाने का टाइम ये BPP दबाने से हमारा नॉच बढ़ेगा। एंड उसके पास में देखिए BPR एक Push Button है, ये दबाने से हमारा क्या होगा, लोगों का जो नॉच रहेगा वो घटेगा। तो नॉच बढ़ाने के लिए BPP एंड नॉच घटाने के लिए BPR को दबाएंगे। उसके पास में है BBT, ये दबाने से हमारा जो पायलट लैम्प में दो बत्ती रहेगा, L S R S I and L S P, वो लैम्प को हम लोग टेस्ट कर सकते हैं, जो लैम्प हमारा सही से काम कर रहा है कि नहीं। तो ये टेस्टिंग के लिए है Push Button. तो BBT इस काम से हम लोग यूज़ करते हैं। उसके बाद देखिए BPQD, तो हमारा जो माइक्रो प्रोसेसर loco होता है उसमें QD जो रिले रहता है उसको नालीफाई करने के लिए हमारा ये BPQD को दबाना होता है। ये BPQD हम लोग अप टू टेन नॉच तक दबा सकता है और ये दबाने से हमारा जो QD relay रहेगा वो हमारा तब काम में नहीं आएगा। उसके नीचे में देखिए हमारा ZQWC है, तो ये ZQWC हमारा जो QWC loco में रिले रहता है, जो हमारा वेट कंपनसेशन रिले हम लोग जानते हैं, तो ये रिले को एनर्जाइज करता है ZQWC दबाने से। तो ये रिले एनर्जाइज क्यों करना पड़ता है, क्योंकि हम लोग जब स्टार्टिंग में हैवी लोडेड ट्रेन को स्टार्ट करता है तब तो हमारा loco में जो आगे वाला व्हील रहेगा उसमें ज़्यादा लोड को खींचने के लिए ज़्यादा फोर्स हमारा ट्रैक्शन मोटर को देना पड़ेगा। कंपैरेटिवली हमारा जो पीछे वाला loco का व्हील रहेगा उसमें कम हमारा फोर्स चाहिए, इसीलिए हमारा जो ट्रैक्शन मोटर छः रहेगा उसमें अलग-अलग हमारा लोड वेरिएशन आएगा। तो उसको हमारा इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए ये वेट कंपनसेशन रिले, रिले दिया जाता है। तो इसको हम लोग एक्टिवेट करने के लिए ZQWC को दबाता है। तो ये हम लोग जीरो नॉच और वन नॉच में दबा सकता है ZQWC को। और ये जो ZQWC है उसका अलग एक नाम है BPQWC। उसके बगल में देखिए BPSW, तो हमारा loco में BP प्रेशर को क्विक चार्ज करने के लिए हम लोग इस बटन को दबा सकता है। तो उसके बगल में देखिए SW एक स्विच दिया गया है। तो SW हमारा क्या होता है, जब हमारा loco का फ्लैशर लाइट जल जाता है तब वो फ्लैशर लाइट को बुझाने के लिए और बाजार जो बजता है फ्लैशर लाइट जब जलता है तो वो दोनों को बंद करने के लिए ये SW हमारा स्विच दिया गया है। तो ये Push Button को दबाने से हमारा फ्लैशर लाइट बंद हो जाएगा एंड उसके साथ बाजार भी हमारा स्टॉप हो जाएगा। तो उसके पास में है VCD reset push button. तो ये हमारा VCD जब एक्चुएट हो जाता है तब वीसीडी को रीसेट करने के टाइम ये जो Push Button इसको दबाना होता है। तो आज हम लोग इस वीडियो में देखा लोकोमोटिव कैब में लगा हुआ ये जो सारा Push Button है इसका काम क्या है। तो इस वीडियो आप लोग का अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में।